नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं athlete's foot डिजीज़ के बारे में। Athlete's foot एक फंगल इन्फेक्शन है और अगर किसी को athlete's foot हुआ है तो कैसे पता चलेगा कि वो athlete's foot इन्फेक्शन ही है, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। बात करेंगे athlete's foot किस लिए होता है, कौन सी फंगस है जो athlete's foot कॉज करता है, ये भी देखेंगे, symptoms क्या है और देखेंगे athlete's foot की प्रॉपर treatment क्या अवेलेबल है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो first things first, what is athlete's foot? बहुत सिंपल भाषा में कहें तो athlete's foot एक प्रकार के फंगल इन्फेक्शन है जो आपकी पैर, पर्टिकुलरली जो टो होता है, उस टो नेल जो हमारे नाखून होता है पैर की, या फिर जो फुट है, फुट की जो बेस होता है वहाँ पे नीचे और दो उंगलियों के बीच में जहाँ पे इन्फेक्शन होता है, फंगस इन्फेक्शन। और फंगल इन्फेक्शन के कारण वहाँ पे कुछ कुछ symptoms देखने को मिलता है। कुछ प्रकार के फंगस जो है जो इन्फेक्शन ये कॉज करता है, पर्टिकुलरली माइक्रोस्पोरम बोल के एक फंगस है जो यहाँ पे ये इन्फेक्शन जो है वो करता है। इसके अलावा भी होता है यहाँ पर ट्राइकोफाइटन एंड एपिडर्मोफाइटन बोल के भी अलग अलग फंगस स्पीसीज है जो यहाँ पे आपकी इन्फेक्शन कॉज करता है। इस तीन प्रकार के फंगस के कारण ही आपकी शरीर में जो है athlete's foot होता है। और जो जो नाम है athlete's foot, क्योंकि आपके पैर में ही होता है और पैर के नीचे। तो आपकी बात करें यहाँ पे पिक्चर में आप देख सकते हो, इस जगह पे ऐसे आपको दिखेगा कि यहाँ पे घाव जैसा होगा और यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपको खुजली जैसा होगा और स्वेलिंग भी होगा, सूजन रहेगा और बहुत ज़्यादा खुजली और तकलीफ होता है। पर्टिकुलरली रात को ये ज़्यादा बढ़ जाता है। और अगर आप बहुत ही टाइट कपड़े पहनते हो, यहाँ पर पर्टिकुलरली सॉक्स वगैरह पहनते हो, ठीक ठाक से चेंज नहीं करते हो, तो और भी बढ़ जाता है। तो चलिए अब बात करते हैं कि athlete's foot की symptoms क्या है। Athlete's foot का कुछ बहुत ही प्रॉपर सिम्टम है जिसके कारण अगर ये symptoms आप देखें तो आपको पता चल जाएगा कि athlete's foot हुआ है। यहाँ पे पिक्चर में भी आप देख सकते हो कि कैसा दिखता है athlete's foot. यहाँ पे athlete's foot का सिम्टम के तौर पे मैं कहूँगा कि ये बेसिकली आपका जो पैर है वहाँ पे उस एरिया में, particularly in the in the toe and in the foot, the bottom of the foot, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे इन्फेक्शन होगा। इन्फेक्शन मतलब वहाँ पे घाव जैसा होगा, अल्सर जैसा बन जाता है धीरे धीरे। पहले ये स्टार्ट होगा कैसे, ये स्टार्ट होगा लाल कलर का और खुजली जैसा होना, फिर वो धीरे धीरे वहाँ का जो स्किन होता है वो स्किन धीरे धीरे हार्ड ऐसा हो जाएगा और वहाँ पे वहाँ से वो स्किन देखेंगे आप, ऐसे ऐसे आप हाथ से ऐसे करोगे तो स्किन आ जाएगा हाथ में आपका, ऐसे ऐसे स्किन उठता रहेगा जिसको हम बोलते हैं फ्लेकी स्किन। फ्लेकी स्किन उसके साथ आएगा, फ्लेकी स्किन लाल हो जाना, फिर वहाँ पे सूजन रहना और खुजली होना, ऐसे ये स्टार्ट होगा। धीरे धीरे आप इग्नोर करोगे क्योंकि आपको लगेगा ठीक है कोई बात नहीं, ये चलता रहता है। ऐसे करते करते ना ये बढ़ेगा और बढ़ते बढ़ते लाल जो होना जगह वो बढ़ जाएगा और घाव जैसा हो जाएगा, अल्टीमेटली घाव बढ़ेगा।
तो वो वहाँ पे घाव का होना, पर्टिकुलरली अगर आप डायबिटिक हो तो वहाँ पे और भी ये हो सकता है, और भी ज़्यादा ये हो सकता है। तो वो चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि जब भी ये सारे symptoms आपको दिखे, पर्टिकुलरली पैर में और दो उंगलियों के बीच में, अगर ये देखे पैर की दो उंगली उसके बीच में अगर ये होना स्टार्ट करे तो वहाँ पे आपको तुरंत चौकन्ना हो जाना चाहिए और आपको जो है प्रॉपर डायग्नोसिस करना चाहिए स्किन स्पेशलिस्ट के पास जाके, उसके बाद ही आपको treatment अपनाना चाहिए। चलिए आप बात करते हैं athlete's foot की treatment के बारे में। Athlete's foot का जो treatment है, प्रोसेस बहुत सिंपल है। देखो यहाँ पे फंगल इन्फेक्शन है तो उसके लिए एंटी फंगल मेडिकेशन आपको लेना पड़ेगा, मगर मेडिसिन एक साथ है, मगर एंटी फंगल treatment के साथ साथ आपको फंगस को रोकना है, आपकी लाइफस्टाइल को ऐसे मॉडिफाई करना है ताकि बाद में फ्यूचर में फिर से आपका फंगल इन्फेक्शन ना हो। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, इसके लिए आपको ना कुछ कुछ चीज़ें मेंटेन करना पड़ेगा। जैसे आपको कोई टाइट सॉक अगर पहनते हो तो हर रोज़ उसको आके चेंज करो और दूसरे दिन जब पहनने तो उसके पहले उसको अच्छी तरीके से भिगो के विद डिटर्जेंट आप उसको वॉश करो, उसके बाद ही उसको यूटिलाइज करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात होता है। दूसरी चीज़ होता है आपकी जो इन्फेक्टेड एरिया है पैर की, वहाँ पे आपको ज़्यादा मॉइस्चर नहीं चाहिए, मतलब वहाँ पे भिगो के रखना नहीं है, उसको ड्राई रखना है। बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि आप आपको अगर वो जगह पे बार बार पानी लग रहा है तो उससे इन्फेक्शन के चांस बढ़ेगा, क्योंकि फंगस जो है ना वो मॉइस्चर बहुत पसंद करते हैं, तो वहाँ पे और ग्रो करेगा वो। अब तीसरी चीज़ जो आपको करना चाहिए यहाँ पर वो यही चीज़ है कि आप खाली पैर कहीं इधर उधर मत जाइए, आप हमेशा उसको कवर करके ही रखें, क्योंकि अगर धूल मिट्टी लगेगा तो उससे इन्फेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे। फंगल इन्फेक्शन तो है ही, अगर स्किन वहाँ पे क्रैक होता है तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी हो सकता है। ये तीन चीज़ आप ख्याल करके चलो, देख के चलो, मेंटेन करके चलो। इसके साथ साथ ऑब्वियसली आपको रेगुलर बेसिस में जो है एंटी फंगल treatment लेना है, जहाँ पे होगा एंटी फंगल क्रीम्स और जहाँ पे होगा एंटी फंगल पाउडर्स। घर पे ओवर द काउंटर मिलता है एंटी फंगल पाउडर्स, जैसे कि एब्जॉर्ब बोल के आता है, कैंडिड बोल के आता है, ऐसे पाउडर्स आप यूज़ करके देखो। आप पैर को पूरे तरीके से पाउडर लगाओ, फिर उसके बाद सॉक्स पहनो, फिर उसके बाद जो है क्लोज्ड बूट पहन के आप ऑफिस वगैरह कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। मगर फिर घर आने के बाद आप फिर से उसको ड्रेसिंग करो पाउडर दे के, और जो ऑइंटमेंट है anti fungal ointment, anti fungal creams, वो इस्तेमाल करें। एंटी फंगल क्रीम्स क्या है, कौन कौन सी cream इस्तेमाल करना चाहिए, इसके लिए मेरा सेपरेट video है, अब वो video देखो, वहाँ पे अलग अलग एंटी फंगल cream के बारे में बात कर चुके हैं हम। पर यहाँ पर पर्टिकुलरली athlete's foot में आप यूज़ करके देख सकते हो, कैंडिड cream ही यूज़ करके देख सकते हो जो क्लोट्रीमाजोल होता है, उसके साथ आप लुलीफिन भी यूज़ करके देखते हो जहाँ पे लुलिकोनाजोल होता है, या फिर आप आ, ये यही दो पर्टिकुलर, या फिर टर्बिनाफिन भी यूज़ करके देख सकते हो, एग्जाम्पल है टर्बी बोल के cream होता है। तो ये अलग अलग प्रकार के cream आप यूज़ करके यहाँ पे देख सकते हो।
तो बेसिकली cream इस्तेमाल करना और मेडिकेशन इस्तेमाल करना ऑब्वियसली आप डॉक्टर के सलाह लेके करें, क्योंकि पर्टिकुलरली जानना है कि वो athlete's foot है या फिर कोई अलग फंगल इन्फेक्शन है, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन ना बहुत धीरे धीरे ग्रो करता है, मगर जब ग्रो कर जाता है तब उसको उस पर काबू पाना बहुत टाइम लग जाता है। कोई भी cream इस्तेमाल करें, मेडिसिन आप ले जाके, जैसे कि इट्राकोनाजोल, कीटोकोनाजोल हो गया, ओके, फ्लूकोनाजोल, जो भी मेडिसिन है वो दवाई के तौर पे डॉक्टर्स आपको प्रिस्क्राइब करेंगे, मगर उसको ठीक ठाक अमाउंट में लें। ऐसा लगेगा कि दो तीन हफ्ते लेने के बाद ठीक हो रहा है, मगर ये ठीक नहीं होता है। आपको ये कंटिन्यू करना है चार पाँच छः महीने तक to get a proper cure. Doctor जब कहेंगे हाँ अब हो चुका है, अब बंद कर सकते, तब बंद करना। बहुत से लोग क्या करते हैं, एक दो बार लेने के बाद ही बंद कर देते हैं, फिर से इन्फेक्शन आ जाएगा, क्योंकि फंगल इन्फेक्शन बहुत सिस्टेमिक होता है और धीरे धीरे ग्रो करता है और बहुत ही ढीठ किस्म की इन्फेक्शन होता है। ठीक है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखना और ये सारी चीज़ इस्तेमाल करें। अगर मेडिकेटेड सोप दिया गया तो उसको इस्तेमाल करें, ठीक ठाक से आप मेंटेन करके रखें, तो आप athlete's foot से बच सकते हैं। It's completely curable बीमारी, तो ऐसे डरने की कोई बात नहीं है। मगर प्रॉब्लम है अगर आपकी वीकेंड इम्यून सिस्टम है, किसी भी कारण, किसी ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन के कारण हो, हो सकता है या फिर कोई बीमारी के कारण हो सकता है, तब जाके ये प्रॉब्लम हो, होगा, या फिर आपको डायबिटीज़ है तब जाके थोड़ा बहुत प्रॉब्लम हो सकता है, तो वहाँ पे खास ध्यान रखना है आपको। So that's all about athlete's foot infection, athlete's foot symptoms, athlete's foot treatment. Video अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिले। Thank you, bye.